कि battery को टेस्ट करने के लिए आपके पास में मीटर होना चाहिए, एक तो Hydrometer होना चाहिए, ठीक है, और दूसरा एक होना चाहिए आपका ये cell tester. Cell tester का उपयोग भी बहुत कम करते हैं क्योंकि अभी battery ऐसी आने लगी कि ऊपर पैकिंग है, इसलिए cell tester, चलो अपन इसका वर्णन बाद में करते हैं। लेकिन उसका इलेक्ट्रोलाइट प्रॉपर है या नहीं है, अब उसका इलेक्ट्रोलाइट को आपको चेक करना है। इलेक्ट्रोलाइट को तो इसके लिए Hydrometer, Hydrometer इस टाइप का होता है, तो ऊपर एक वाल्व लगा होता है इस पर, ये ये एक वाल्व लगा हुआ है रबड़ का, और एक कांच की नली है, कांच की नली में ये Hydrometer है, इसमें ये शीशे के छर्रे हैं, और ये फ्लॉट वाल्व ऊपर तैरता रहता है इलेक्ट्रोलाइट में। अब आपको क्या करना है, सेल को यहाँ बीच में से खोल करके, जो वेंट प्लग है वेंट प्लग को खोल करके इसमें जो इलेक्ट्रोलाइट भरा हुआ है वो इसमें भरें, ऐसे दबा के हवा निकाल लो, फिर धीरे धीरे वाल्व को छोड़ दो तो इसमें इलेक्ट्रोलाइट भर जाएगा ऐसे वापस रिटर्न में। जब इलेक्ट्रोलाइट ये भर जाएगा तो ये फ्लॉट तैरता रहेगा। ये रीडिंग इस प्रकार से उसकी स्केल होती है कि नीचे तेरह सौ होंगे, बीच में साढ़े बारह सौ और ऊपर बारह सौ, फिर ग्यारह सौ, फिर एक हज़ार, यूँ इस प्रकार से ऐसे। अगर वो पूरा डूबा हुआ रहता है इसका मतलब पूरा इलेक्ट्रोलाइट पानी बन गया, इसका मतलब कोई काम का नहीं, वो डेड battery में ऐसा होगा। charge battery है तो ये थोड़ा सा ऊपर की ओर उठा हुआ रहेगा, तैरेगा ये इलेक्ट्रोलाइट में, लेकिन इलेक्ट्रोलाइट इतना भरना पड़ेगा, इसमें आधे से लगभग आधा आधा भरोगे तब जाकर के ये फ्लॉट वाल ऊपर तैरेगा। चीज़ और होती है कि हाई रेट cell tester, ये cell tester अपने पास में अवेलेबल तो है संस्थान में, उसकी थ्योरी भी अपन पढ़ रहे हैं, प्रैक्टिकल करने के लिए जैसे ही जाएंगे तब मालूम पड़ता है कि हमारे पास में battery जो है उसके ऊपर तो इसका कवर लगा हुआ है, एक सेल टेस्ट करने का हमारे पास में सोर्स है ही नहीं, तो इसका उपयोग बहुत कम होता है, कभी नहीं के बराबर। बहुत पहले जो थे, जब पहले जो battery आती थी उसके ऊपर, इसके ऊपर कवर नहीं होता था। एक सेल के ऊपर इसके दोनों cell tester में इसकी दो दोनों टांगे हैं, दोनों टांगे दोनों टर्मिनल के ऊपर टच हो जाए इस तरह की इतनी डिस्टेंस के ऊपर बनाई गई है, उसकी डिजाइन इस टाइप से बनाई गई है। बीच में रखा है एक ampere meter, ampere meter centre zero वाला है, और उसके साथ एक हाई रेजिस्टेंस रखा हुआ है। हाई रेजिस्टेंस क्या करता है कि सेलों को अच्छी तरह शॉर्ट करने के बाद कितनी करंट देता है ये देखना है। जैसे कि ये 12 वोल्ट है, 12.6 है, तो माइनस पाँच वोल्ट हो गया, तो ये सात वोल्ट, सात पॉइंट छः तो कम से कम रहना ही चाहिए। ये वोल्ट मीटर अगर आपने लगा के रखा है तो सात वोल्ट से कम नहीं होना चाहिए। हम जानते हैं कि जैसे ही भार पड़ता है तो वोल्टेज कम होते हैं, वो तो स्वाभाविक बात है, किसी machine के ऊपर भार पड़ेगा तो वो बैठेगा थोड़ा बहुत, तो battery है, battery भी तो बैठेगी तो सही बैठेगी, मतलब एक तरह से वोल्टेज डाउन हो गए। अब इसको कहते हैं आपका पोटेंशियल डिफरेंस, लोड पर जो नापा जाता है, बिना लोड पर होता है वो E M F, E M F और पी डी, ये पोटेंशियल डिफरेंस ये है भार पर, आप जो भी भार लगा रहे हैं, और ये ई एम एफ होता है बिना भार पर।
ये पीडी जो है वो सात से ऊपर ऊपर रहना चाहिए तो वो battery आपकी ठीक है। वो भी कब? बाहर पर, मतलब आपने सेल्फ का जो चाबी घुमाई है, लोड पड़ा है, मोटर चली है, इंजन स्टार्ट हो रहा है, उस समय की जो स्थिति है उस समय आपके इससे कम नहीं होने चाहिए। तो ये देखने के बाद आपको यूँ लगता है कि नहीं ये वोल्टेज कम है और battery को charge करना है, तो हम क्या करेंगे कि आगे चार्जिंग करने के लिए अपन क्या करते हैं, वो आपके पास में जैसे तीन हमारे स्टैंडर्ड विधियाँ हैं कि ये कांस्टेंट करंट मेथड है, कांस्टेंट वोल्टेज मेथड है और एक रेक्टिफायर या battery charger के द्वारा charge करने, ये तीन मेथड अलग अलग हैं। करंट और स्थिर voltage, constant current constant voltage विधि जो है वो जहां डीसी सप्लाई अवेलेबल है वहां पर ये विधि अपनाई जाती है, जहां डीसी अवेलेबल नहीं है वहां पर रेक्टिफायर या battery charger से करते हैं। फिर भी अपने ये एक थ्योरी जो है, थ्योरी में लिखा हुआ है कांस्टेंट करंट मेथड क्या होता है। डीसी सप्लाई 220 से 110 वोल्ट, 220 हो या 110 वोल्ट हो, तो ये जो सप्लाई जाएगी सीधी, एक मेन स्विच लगा दिया यहाँ पर। मेन स्विच के बाद यहाँ पर एक लैंप लोड है, लैंप बैंक है, जिसमें एक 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 स्विच लगा दिया, तो लैंप लोड एक लगा दिया, वोल्ट वो सीरीज में पूरा जो लोड बैंक है वो सीरीज में हो गया, और एक एम्पीयर मीटर लगा करके और इसमें प्लस और माइनस जो है battery इस प्रकार से जोड़ दी है। अब जैसे ही आप सप्लाई ऑन करते हैं तो ऑन करने के बाद ये जब सारे लैंप खुले हुए हैं उस समय इसमें कोई करंट फ्लो नहीं होती है। जब आप एक लैंप को ऑन करते हैं, जैसे ही एक लैंप को ऑन करें तो इसमें जो करंट है वो बहुत ही करंट कम जाएगी। एक स्विच को ऑन करना है, उसके बाद दूसरे स्विच को ऑन करना है, उसके बाद तीसरे स्विच को ऑन करना है, चौथे स्विच को ऑन करना है। तो ऐसे ही आप स्विचों को ऑन कर दें और देखें कि हमें कितनी करंट की आवश्यकता है battery को charge करने के लिए। जैसे जैसे आप लैंपों की संख्या ज़्यादा करते जाएंगे हमारी करंट की जो कैपेसिटी है वो ज़्यादा होती जाएगी, क्योंकि सीरीज़ के अंदर जो रेजिस्टेंस है सब पैरेलल में जुड़े हुए हैं। पैरेलल में रेजिस्टेंस जैसे जैसे संख्या ब्रांचें बढ़ती जाती है वैसे वैसे उसका रेजिस्टेंस कम होता जाता है। जैसे इसका रेजिस्टेंस कम होगा यहाँ पर वोल्टेज आउटपुट ज़्यादा होती जाती है। लेकिन ये जो सिस्टम है ये केवल डीसी सप्लाई जहाँ अवेलेबल है वही होगा ये। और एक दूसरा मेथड, यदि आपके पास में डीसी शंट जनरेटर, जैसे ये डीसी शंट जनरेटर है, ये फील्ड का रेगुलेटर है, ये फील्ड का रेगुलेटर से आप रेगुलेट करके उसके वोल्टेज जो है वो कम ज़्यादा करके आप battery को charge कर सकते हैं। तो ये पूरा हिस्सा ये आपका शंट जनरेटर है, तो इसकी सहायता से भी आप battery charge कर सकते हैं डीसी का। लेकिन ये सब सिस्टम जो है वो डीसी सिस्टम ही है, इस सिस्टम के आधार पर ही battery को charge किया जा सकता है, क्योंकि ये बहुत कम काम में लेते हैं। जब हमारा यहाँ पर ये लैंप मेथड है, कांस्टेंट करंट मेथड में ये लैंप में जो एनर्जी है वो फालतू जलती रहती है, तो इसमें ये बल्ब भी जलते रहेंगे, battery charge जब तक battery charge होती रहेगी तब तक लैंप वो चलते रहेंगे। अगर मान लो बहुत ज़्यादा मात्रा में बैटरियाँ एक साथ charge करनी है तो ये सिस्टम ठीक है, ये सिस्टम अपनाया जाता है। बहुत ज़्यादा बैटरियाँ एक साथ charge करनी है तो ये मेथड अपनाया जाता है। तो ये हो गया आपका कांस्टेंट करंट विधि। अब देखते हैं आपका कांस्टेंट वोल्टेज विधि क्या होती है। स्थिर वोल्टेज विधि, इसके अंदर भी आपको डीसी सप्लाई चाहिए, लेकिन डीसी सप्लाई वो फिक्स वोल्टेज की चाहिए। फिक्स वोल्टेज मतलब कितने कि पर सेल का ढाई, दो पॉइंट तीन से दो पॉइंट छः तक एक स्टैंडर्ड बना दिया हमने कि battery कितने सेल की है। अगर छः सेल की है तो बारह वोल्ट की, ज़्यादातर तो बारह वोल्ट की आती है, छः सेल की होती है। एक सेल जो है वो एक सेल का जो रेटिंग है दो पॉइंट तीन से दो पॉइंट छः वोल्ट होगा तो ही आपका charge होगा। मतलब बारह वोल्ट की battery तो पंद्रह वोल्ट पे उसको charge करना पड़ेगा, तो बारह वोल्ट के बारह वोल्ट देंगे तो वो charge नहीं होगी। उसके लिए आपको पंद्रह वोल्ट देने पड़ेंगे, मतलब उसका दो पॉइंट पाँच इंटू पर सेल। तो ये बारह वोल्ट की battery है तो वो छः सेल की battery है, ये मानते हैं कि छः सेल उसमें बने हुए तो छः सेल की battery है तो छः सेल की battery को पंद्रह वोल्ट आपको सप्लाई देनी है। ये भी आपको डीसी सोर्स देना है, ये कांस्टेंट पंद्रह वोल्ट की सप्लाई इसको देते रहना है, ठीक है। और जब तक ये <clears throat> पंद्रह वोल्ट की सप्लाई इसमें जाती रहेगी, battery charge होगी। तो ये हो गया आपका कांस्टेंट वोल्टेज, इसमें भी आपको डीसी सोर्स ही चाहिए। ये विधि भी बहुत ही कम अपनाई जाती है, तो इसका उपयोग भी कम होता है। अब नेक्स्ट आपकी जो मेथड है आपका battery charging, battery charger से, तो अपन एक देखते हैं battery charger होता कैसा है। battery charger के अंदर एक ट्रांसफार्मर लगा के वोल्टेज को डाउन करते हैं, उसके बाद फिर रेक्टिफायर लगा देते हैं। रेक्टिफायर से वो एसी वो डीसी में कन्वर्ट हो जाती है। ट्रांसफार्मर में सिंगल फेज सप्लाई जैसे आपने दे दी, ये होगी उसकी ट्रांसफार्मर की प्राइमरी वाइंडिंग। उसकी सेकेंडरी जो वाइंडिंग है उसमें बहुत सारी टेपिंग्स निकाल के रखी है। टेपिंग्स आपको छः वोल्ट, बारह वोल्ट, चौबीस वोल्ट, छत्तीस, अड़तालीस इस प्रकार से ऐसे अलग अलग सेटिंग करके रखा हुआ है। जैसे जितने आपको ज़रूरत है उस हिसाब से आप एक सेलेक्टर स्विच लगा दिया है कि आपको जितनी battery, मान लो दो बैटरियाँ एक साथ, अगर आपको दो बैटरियाँ charge करनी है, दो को सीरीज में कर दो, तो पहली battery का जो पॉजिटिव सिरा उसके नेगेटिव जोड़ करके पॉजिटिव नेगेटिव दो बैटरियाँ एक साथ सीरीज में करके आप 24 वोल्ट सप्लाई पे सेट करके भी इसको charge कर सकते हैं। तो 24 इसका मतलब इसमें जो आएंगे वो 30 वोल्ट के आसपास आएंगे। ये 12 है तो फिर 15 वोल्ट इसको देंगे तब जाकर के नहीं ये battery आपकी charge होगी। और बीच में एक रेक्टिफायर होगा, ये चार डायोड बना करके एक रेक्टिफायर से जो आउटपुट जो निकलेगी उसमें एक फ्यूज़ लगा दिया, कभी किसी गलती से कोई पोलैरिटी की गड़बड़ हो जाए तो फ्यूज़ उड़ जाए, battery charger या battery को ज़्यादा नुकसान नहीं हो इसके लिए।
इसमें ये तो जो सेलेक्टर स्विच हो गया उससे अपन कोर्स सेलेक्टर स्विच कहते हैं, कोर और फाइन। इस तरह से battery charger के ऊपर दो होते हैं, एक तो कोर्स वाला होता है और एक फाइन वाला होता है। तो फाइन वाले में क्या है कि ये जो आपकी प्राइमरी वाइंडिंग है इसमें टैपिंग निकाल करके एक सेलेक्टर स्विच यहाँ पर भी लगा दिया, ऐसा ही एक सेलेक्टर स्विच यहाँ लगा दिया, ताकि जो कम कम एम्पियर पे थोड़ा सा बदलाव चाहिए आपको, वोल्टेज कम ज़्यादा वेरिएशन करना हो, तो ये यहाँ पर जो है वो फाइन वाला सेलेक्टर स्विच यहाँ पर भी लगा देते हैं और एक सेलेक्टर स्विच यहाँ पर जो है, और ये सप्लाई इसकी यहाँ ना दे करके अपन इसमें देंगे, तो ये अलग अलग जो है, ये फाइन का सेलेक्टर स्विच हो गया, ये फाइन वाला है और ये कोर्स का है। तो इस तरह से battery charger के ऊपर दो सेलेक्टर स्विच होंगे, एक कोर्स का और एक फाइन का। अगर मान लो कोई छोटी battery है, छोटी battery है तो सीधा आप एक डायोड लगा के काम चला सकते हैं, जैसा कि यहाँ पर एक ट्रांसफार्मर लगा दिया। आपको कांस्टेंट फिक्स charge करना है तो फिक्स में आपने जैसे 12 वोल्ट की battery की जगह मान लो 6 वोल्ट की जो battery है तो 6 वोल्ट की दो सौ बीस ओब्लिक छः का एक ट्रांसफार्मर ले लिया है और उस ट्रांसफार्मर में एक सिंगल डायोड लगा दिया हमने हमने यहाँ पर एक सिंगल डायोड लगा दिया और एक ही डायोड से इसको charge कर देते हैं। या फिर एक सेंटर टैप्ड ट्रांसफार्मर भी आता है। अगर मान लो आपके पास में सेंटर टैप्ड ट्रांसफार्मर हो तो उसमें छोटी battery लगानी है और सेंटर टैप ट्रांसफार्मर, ट्रांसफार्मर आपके पास में इस टाइप का है, सेंटर टैप्ड अगर ट्रांसफार्मर है तो इस प्रकार से ये 606 या बारह जीरो बारह का अगर ट्रांसफार्मर है या 606 का है या 909 का है, तो ऐसे छोटे ट्रांसफार्मर है तो आप उससे battery 6 वोल्ट की battery के charge करनी है तो 9 वोल्ट का ट्रांसफार्मर ले लिया तो इससे आपकी battery charge हो जाएगी। तो एक छोटा ट्रांसफार्मर अगर ले करके आप भी battery charge कर सकते हैं कि ये battery charger <clears throat> बना सकते हैं आप अपन भी। एक सिक्स वोल्ट की battery तो छः वोल्ट की टैपिंग है, बारह वोल्ट की है, चौबीस वोल्ट है, छत्तीस, अड़तालीस, इस प्रकार से इसके अंदर ट्रांसफार्मर में ऐसी टैपिंग निकल के रखी गई है। तो इन टैपिंगों पे आप सेटिंग कर सकते हैं। अगर मान लो आपको दो battery एक साथ charge करनी है तो दो battery को सीरीज में करेंगे इस प्रकार से। तो एक battery जैसे इसका नेगेटिव पॉजिटिव आ गया, इसका पॉजिटिव इसका नेगेटिव से, इसका पॉजिटिव इसके नेगेटिव से जोड़ करके और इसके पॉजिटिव से आप battery charger जोड़ देंगे। तो इस प्रकार से ये व्यवस्था करके तो battery नंबर एक, battery नंबर दो, तो दोनों बैटरियाँ एक साथ charge हो जाती है। तो दो battery अगर आपको एक साथ charge करनी है तो दोनों बैटरियों को सीरीज में इस प्रकार से जोड़ना है और प्लस जो है आपका ये battery charger का जो सेलेक्टर स्विच है वो 12 के बजाय 24 पे रखना है। ठीक है, 24 पे रखने के बाद फिर अपन जो एम्पियर देखेंगे कि हमें कितने एम्पियर पे उसको charge करना है। अगर मान लो आपको 10 एम्पियर पे charge करना है या पाँच, पाँच एम्पियर या छः एम्पियर पे उसको charge करना है, तो ये एम्पियर की जो सेटिंग है छः एम्पियर है, दस एम्पियर है, पाँच एम्पियर है, सात एम्पियर है, जैसा जैसा आपको सेट करना हो। बारह वोल्ट की battery को पंद्रह वोल्ट से उसको charge करना है। तो जैसे चौबीस वोल्ट की battery होगी, दो battery होगी चौबीस वोल्ट, तो इसलिए इसको तीस वोल्ट सप्लाई से इसको charge करना है। हमें ये देखना है कि हमें चार्जिंग कितने समय तक करना है, और दूसरा कि charge हो रही है नहीं हो रही है हमें कैसे मालूम पड़ेगा। तो इसके तीन लक्षण जो देखने हैं आपको कि battery जब चार्जिंग हो रही होती है तो उस समय क्या-क्या होते हैं, और battery चार्जिंग करने से पहले आपको उसके वेंट प्लग सारे खोल देने हैं। इसके वेंट प्लग खोल करके ताकि गैस वो आसानी से बाहर निकल सके। और साथ में ये भी देखना है कि उसके अंदर से बुलबुले निकल रहे हैं कि नहीं निकल रहे हैं। जब battery चार्जिंग होती है उस समय गैस के बुलबुले उस प्लेटों के ऊपर से निकलते हैं, तो वो आप थोड़ा सा फिजिकली, मतलब जैसे वेंट प्लग आपने खोला उसमें इलेक्ट्रोलाइट दिख रहा है, इलेक्ट्रोलाइट देखने के बाद फिर जैसे आपने चार्जिंग कर रखा है तो उसमें बुलबुले निकल रहे होते हैं। नंबर एक तो मालूम पड़ जाएगा कि हाँ अंदर रासायनिक क्रिया हो रही है। एम्पियर मीटर का जो ये इंडिकेशन ये देखते रहना है कि ये बराबर चल रहा है नहीं चल रहा है। तीसरी चीज़ आपकी gravity नापनी है, Hydrometer से gravity नापनी है। वो जो gravity है Hydrometer का उपयोग करते रहना है। Hydrometer से आपकी gravity नापते रहें तो वो जो gravity है ये शुरू में माना कि आपकी ये battery discharge थी उस समय बारह सौ बता रहा होगा, शायद बता रहा होगा, अगर मान लो इस कंडीशन में है तो ये बारह सौ पचास या बारह सौ अस्सी, बारह सौ अस्सी जो हो गया इसका मतलब ये फुल charge हो गई, ये बारह सौ पचास तक ये हाफ charge, बारह सौ ये चार्जिंग मांग रहा है। तो इस प्रकार से आपकी जो ये gravity जो है ये आपको देखनी है और समय समय पे ये gravity चेक करते रहना है। तीन चार घंटे के बाद, तीन घंटे या चार घंटे के बाद फिर आप चेक करें gravity कितनी आई है, फिर अगले चार घंटे के बाद फिर चेक करें, फिर दो दो घंटे में चेक करें। इस प्रकार से एक टाइम अंतराल के बाद चेक करना है। अब वो कितना समय लगना चाहिए उसके लिए battery की दक्षता देखनी है कि battery की दक्षता ए एच डिस्चार्जिंग, discharge में कितने घंटे लगे हैं और चार्जिंग में कितने घंटे लगेंगे। तो ये अनुमान अपन जैसे ये नाइन्टी परसेंट से अगर अच्छी क्वालिटी है तो नाइन्टी फाइव परसेंट, और जैसे जैसे battery पुरानी होती जाएगी तो वो एटी परसेंट के आसपास आपका आउटपुट देती है। नौ घंटे उसका discharge हुआ है, नौ घंटे battery discharge हो रही है तो आपको दस घंटे उसको चार्जिंग के लिए चाहिए। ठीक है, अगर मान लो ये आठ घंटे में, आठ घंटे उसके डिस्चार्जिंग में लगते हैं तो आपको नौ घंटे तो मिनिमम नौ घंटे ये कम से कम है। अगर ये battery की दक्षता नब्बे प्रतिशत है, अगर battery की दक्षता अस्सी परसेंट है तो आपको आठ घंटे discharge है तो दस घंटे आपको चार्जिंग करना है।
दस घंटे आपको चार्जिंग करनी पड़ेगी। तो कम से कम ये 10 घंटे आपको चार्जिंग में रखना है। अगर battery की दक्षता 80 परसेंट, अपन जानते हैं कि 90 95 परसेंट बहुत कम होती है, बाकी 80 परसेंट अगर एवरेज इसको 80 परसेंट मानते हैं, लेकिन इसके दौरान भी आपको Hydrometer से जो gravity है वो नापनी है और gravity जब तक जब तक आपके 1250 नहीं आ जाती है तब तक उसको चार्जिंग पे लगा के रखना है। तो इसके बाद ही आप इस battery को ओके मान सकते हैं। तो ये तो हो गया आपका battery का चार्जिंग, अब कंप्लीट हो गया है battery का। जैसे कुछ चीज़ें विशेष सावधानी रखनी है कि जब battery चार्जिंग कर रहे हैं तो battery चार्जिंग का कमरा साफ़ सुथरा होना चाहिए, उसमें जलती हुई लो नहीं आनी चाहिए। ये कुछ सावधानियाँ ज़रूर हैं क्योंकि उसमें गैस निकलती है। अगर मान लो कोई battery चार्जिंग का कमरा बिल्कुल पैक है तो चार्जिंग के समय जो गैस बनती है और वो विस्फोट की स्थिति हो सकती है, इसलिए हमें ये ध्यान रखना है। और दूसरी बात ये कि जब आप battery charge कर रहे होते हैं, इसमें हो सकता है कम से कम करंट पे उसको charge करना है, ज़्यादा करंट एक साथ नहीं देनी, नहीं तो प्लेटें उसकी मुड़ जाएगी, जो बकलिंग हो जाती है। दूसरा, बूस्ट चार्जिंग, चार्जिंग की दो तीन सिस्टम, एक तो बूस्ट चार्जिंग है, ट्रिकल चार्जिंग है। लंबे समय तक अगर battery discharge अवस्था में पड़ी रही तो हम जानते हैं कि लंबे समय तक अगर battery discharge अवस्था में पड़ी रहती है तो डिस्चार्जिंग अवस्था में battery की जो पॉजिटिव नेगेटिव दोनों प्लेटें सल्फेट, लेड सल्फेट की हो जाती है। लेड सल्फेट की पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों प्लेटें होती हैं तो वो सल्फेशन पूरी प्लेटों के ऊपर जमा हो जाता है। फिर अगर ऐसे ही लंबा समय तक अगर discharge अवस्था में पड़ा रहा, battery को ऐसे ही रखी है, तो ऐसी स्थिति में वो सल्फेशन परत, सल्फेशन की एक परत जम जाएगी प्लेटों के ऊपर, वो दोबारा चार्जिंग नहीं होने देगा, तो इसका इंटरनल रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। तो हमें लंबे समय तक अगर battery को रखना है तो भी आप उसको ट्रिकल चार्जिंग रखें, लंबे समय तक कम करंट पे उसको चार्जिंग करके रखना है, जिसे हम कहते हैं ट्रिकल चार्जिंग। ठीक है, तो ये चार्जिंग का हो गया कि लंबे समय तक कम करंट पे charge करना, उसको ट्रिकल चार्जिंग कहते हैं। Trickle, trickle charging. Trickle charging क्या है? कम करंट पे कम करंट और समय अधिक, लंबा समय, कम करंट और लंबे समय तक अगर आपको चार्जिंग करना है तो वो ट्रिकल चार्जिंग। तो ये ट्रिकल चार्जिंग ताकि वो प्लेटों के ऊपर सल्फेशन जमे ही नहीं, प्लेट लेड सल्फेट के नहीं हो और battery हमारी लगातार काम करती रहे। तो ये तो हो गया ट्रिकल चार्जिंग। एक होता है आपका boost charging. Boost charging, boost charging वो है कि आपको फास्ट charge करना है, जल्दी charge करना है, कम समय में, कम समय में अगर आपको चार्जिंग करना है, क्योंकि आपके पास में समय ज़्यादा है नहीं और जल्दी charge करना है, तो थोड़ी सी रेट बढ़ा दो। रेट बढ़ा करके, करंट की रेंज बढ़ा करके और आप उसको कम समय में charge कर सकते हैं। अगर आपके पास में ज़्यादा समय नहीं है और battery को तुरंत काम में लेना है तो उसको कहते हैं पर बूस्ट चार्जिंग। तो बूस्ट चार्जिंग है वो कम समय के लिए जल्दी से charge करने के लिए, उसमें बहुत ज़्यादा इतना जल्दी भी नहीं करें कि उसकी प्लेटें मुड़ जाएँ और ट्रिकल भी नहीं हो। तो इन दोनों के बीच का एक तो बूस्ट चार्जिंग जो है वो हल्की सी करंट ज़्यादा करके आप जल्दी समय थोड़ा कम लगेगा जिससे charge हो जाएगी। तो ये तो हो गया आपके लेड एसिड battery चार्जिंग के लिए ये सब विधियाँ हो गई हैं। चार्जिंग के लिए जो विशेष सुरक्षा सावधानियाँ रखनी है ये भी हो गया। अब अपन एक चीज़ और भी देखते हैं कि हमारे पास में सेकेंडरी जो सेल होते हैं एज ए battery स्टोरेज करने का भी काम करते हैं। तो स्टोरेज की भी एक डिवाइस है। तो इसमें एक जनरली अपन काम में लेते हैं कि battery बैंक आता है हमारे पास में, तो कभी-कभी ऐसा पावर बैंक के रूप में भी काम में ले सकते हैं। तो secondary cell कुछ इस टाइप के भी होते हैं जो पावर बैंक में लगते हैं, जो अपन पावर बैंक यूज़ करते हैं जनरली मोबाइल charge करने के लिए आपको पावर बैंक यूज़ करते हैं। तो मोबाइल की जो battery होती है, मोबाइल की battery लगभग 3.4 वोल्ट, साढ़े तीन वोल्ट, तीन पॉइंट पाँच वोल्ट के आसपास होती है, तो उसको 5 वोल्ट से उसको charge करना है। तो 5 वोल्ट के लिए अपने पास में क्या है, तो ये लिक्विड वाली battery काम आएगी नहीं। तो इसके लिए दूसरी तरह का जो सेल काम में लेते हैं वो निकल कैडमियम या nickel iron cell काम में लेते हैं। मोबाइल को charge करने के लिए पावर बैंक के रूप में इस प्रकार से काम में ले रहे हैं। ये पावर बैंक है, ऐसा ये पावर बैंक अपन मोबाइल को charge करने के लिए काम में लेते हैं। चार्जेबल secondary cell है ये, इसके अंदर बहुत सारे ऐसे सेल होते हैं और ये सेलों से ही बनाया जाता है। तो ये पावर बैंक जो जनरली अपन यूज़ करते हैं, ये secondary cell है, इसकी जो सेल की कैपेसिटी 1.2 वोल्ट है। तो एक मोबाइल की जो battery होती है 3.7 वोल्ट आपको charge करने के लिए 5 वोल्ट चाहिए। इस battery को charge करने के लिए आपको 5 वोल्ट चाहिए। कैडमियम या nickel iron cell, इसमें जो nickel iron cell इस प्रकार से सीरीज में जोड़ करके और बनाया जाता है। तो ये आपका पावर बैंक जो मोबाइल charge करने के काम आता है, इसमें ये यूएसबी सॉकेट है, यूएसबी सॉकेट से सीधा आप मोबाइल charge करते हैं। तो इसमें एक तो चार्जिंग सर्किट हो गया, ये चार्जिंग सर्किट, और दूसरा इसका आउटपुट जो निकल कैडमियम सेल इस टाइप के होते हैं, निकल कैडमियम। अब अपन इसकी थोड़ी बनावट के बारे में चर्चा करते हैं कि निकल कैडमियम या nickel iron cell, उसका जो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड होता है ये निकल हाइड्रोक्साइड NiOH, निकल हाइड्रोक्साइड का ये ट्यूब के पाइपों के जरिए, सरंध्र वाला, छेद वाला जो पाइपों से इसको बनाया जाता है। और इसके साथ में ये निकल की जो पत्तियां हैं, एक पत्तियों के रूप में निकल का नेगेटिव उसके ऊपर लपेटा जाता है और बीच में लिथियम हाइड्रोक्साइड और आपका potassium hydrochloride, K O H, lithium hydrate और पोटेशियम क्लोराइड का पेस्ट के रूप में इलेक्ट्रोलाइट के रूप में भरा जाता है। तो ये तो इलेक्ट्रोलाइट का काम करता है और ये पॉजिटिव और नेगेटिव इलेक्ट्रोड का काम करते हैं। तो इस प्रकार से आपकी जो है ये nickel iron, nickel cadmium 1.2 से 1.4 वोल्ट देता है। एक सेल जो है 1.2 से 1.4 वोल्ट देता है। तो ये आप देख लें कि इस टाइप से ये सेलों को जोड़ा गया है। एक एम्पियर का सॉकेट अलग है, दो एम्पियर का सॉकेट अलग है। तो ये पावर बैंक कुछ इस टाइप के होते हैं। तो इसमें ये सेलों की संख्या जिससे आप बिजली को स्टोर करके रख सकते हैं और आवश्यकता पड़ने पर इसे काम में लेते हैं। तो battery हो गया, सेल एंड battery, ये चैप्टर कंप्लीट हुआ। अब आगे जो सिलेबस में अपन जो भी देखना है देखते हैं।